हेलो गाइज, आज के video में Digivarsity एजुकेशन ऐप के बारे में जानेंगे और जो Chandigarh University के स्टूडेंट हैं उनके लिए समझना और ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि मुझे Chandigarh University से आईडी पासवर्ड मिला है lms का और इस mobile aap का उपयोग करके हम बताएंगे कि किस तरह से आप यूज कर सकते हैं इस Digivarsity app के और इसके अंदर क्या-क्या फीचर्स हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि प्ले स्टोर में जा कर के सर्च करके Digivarsity app और यहाँ से ओपन कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद ओपन जब करते हैं तो सबसे पहले आपको इस तरह से फेस देखने को मिलता है। इसको ड्रैग करके या फिर आप ऊपर में जो दिया गया है इसको स्किप कर सकते हैं। स्किप करने के बाद आपको यहाँ पे जो आईडी पासवर्ड है जिस यूनिवर्सिटी से आपको मिला है वो आईडी पासवर्ड lms का डाल देना है। जैसे कि मुझे चंडीगढ़ से मिला है mba का, तो यहाँ पे मैं अपना आईडी पासवर्ड डाल देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने अपना आईडी और पासवर्ड डाल दिया हूँ। यहाँ से लॉगिन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो कुछ ही सेकंड में ये ओपन हो जाता है। उसके बाद नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे cu करके लिखा हुआ है, बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट हो गया। यहाँ पे ओके कर देना है। ओके करने के बाद जो फर्स्ट पेज है यानी कि होम पेज, वो इस तरह से देखने को मिलता है। सबसे ऊपर आपको सेटिंग्स देखने को मिलेगा। आपको क्लियर समझने के लिए यहाँ पे दिखाता हूँ कि यहाँ पे सेटिंग है। सेटिंग में जाके उसके बाद आपको यहाँ पे प्रोफाइल दिखता है और यहाँ पे आपका नेम और नीचे Chandigarh University जो आपका यूनिवर्सिटी नेम रहता है। उसके बाद लर्निंग है, लाइव सेशन है, उसके बाद, अ, यहाँ पे भी सेशन है, उसके बाद एनालिटिकल डैशबोर्ड है, मैसेज है और हेल्प से रिलेटेड है। फिर नीचे आपको जो ल-, सर्टिफिकेट दिखेगा और यहाँ पे अलग-अलग चीज़ें देखने को मिलता है। तो ये जो सारे चीज़ें हैं इसके बारे में एक एक करके ड-, जानेंगे। तो सबसे पहले लर्निंग में जाते हैं। लर्निंग पे जब आप क्लिक करते हैं तो जो यूनिवर्सिटी, जैसे कि मेरा mba से Chandigarh University है तो यहाँ पे लिख के आता है, यहाँ पे यूनिवर्सिटी कोर्स। इस पे जब क्लिक करेंगे तो आपके सेमेस्टर वाइज, चूँकि mba में टोटल 4 सेमेस्टर होता है तो फर्स्ट सेमेस्टर का सबसे पहले मेरा ये है। यहाँ पे जितने भी सब्जेक्ट है वो यहाँ पे देखने को मिलता है। आप देख सकते हैं कि टोटल सब्जेक्ट यहाँ पे दिया गया। अगर किसी एक पे जैसे क्लिक करूँगा बिजनेस सोसाइटी एंड लॉ, तो यहाँ पे आपको जो देखने को मिलेगा वो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ओवरव्यू, सिलेबस, उसके बाद यूनिट दिया गया है कि यूनिट वाइज जो सेशन है वो देखने को मिलता है। और किसी भी यूनिट पे आप क्लिक करके ओपन करेंगे, जैसे कि एक ये हो गया, तो यहाँ पे आपके इसके अंदर आपको रिकॉर्डिंग मिलेगा, उसके बाद, अ, यूनिट के video मिलेगा, पीडीएफ मिलेगा। तो इस तरह से आप इसको ओपन करके पढ़ सकते हैं डिटेल में। उसके बाद यहाँ पे जब नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे, यहाँ पे यूनिट जैसे ख़त्म होता है, आपको यहाँ पे समझने के लिए, के लिए यहाँ पे यूनिट ख़त्म हुआ तो यहाँ पे एडिशनल रिसोर्स है। और यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पे देख सकते हैं कि असाइनमेंट है। इस असाइनमेंट को, अ, ओपन जब करेंगे जैसे कि मैं ओपन करके दिखाता हूँ, यहाँ पे असाइनमेंट पे ओपन करेंगे तो यहाँ पे असाइनमेंट जैसे कि जनवरी में मुझे आया था तो यहाँ पे दिखा रहा है असाइनमेंट का स्टेटस। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे चूँकि मैंने सबमिट कर दिया था तो अभी यहाँ पे इस तरह से दिख रहा है ये फर्स्ट सेमेस्टर का। उसके बाद यहाँ पे नीचे फीडबैक देखने को मिलेगा, फीडबैक देना है तो यहाँ से फीडबैक की पे क्लिक करके आप फीडबैक दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे नीचे वेबिनार और लाइव सेशन भी आपको सबसे नीचे दिखता है। यहाँ पे लाइव सेशन पे क्लिक करेंगे, जितने भी लाइव सेशन हुआ है अभी तक वो अपलोड कर दिया जाता है यूनिवर्सिटी के तरफ से, तो यहाँ से आप लाइव सेशन देख सकते हैं। तो ये हो गया। उसके बाद यहाँ पे इस एरो पे क्लिक करेंगे और फिर नीचे देखिए सेकेंड सेमेस्टर का भी मेरा उसी तरह से आ गया है सारे सब्जेक्ट। अभी मैं सेकेंड सेमेस्टर में हूँ और थर्ड सेमेस्टर के देखेंगे तो यहाँ पे सारे कोर्स दिख रहा है, लेकिन इस पे जब क्लिक करेंगे तो कुछ नहीं दिखेगा क्योंकि अभी थर्ड सेमेस्टर स्टार्ट ही नहीं हुआ है, पेमेंट होने के बाद ही इनेबल होगा। तो जिस सेमेस्टर में आप है उस सेमेस्टर तक का यहाँ पे डिटेल दिखेगा और इस तरह से आप एक्सेस कर सकते हैं। फिर बैक जाते हैं और यहाँ पे आपको लाइव सेशन से रिलेटेड देखने को मिलेगा। तो लाइव सेशन पे जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अलाउ करना पड़ता है, अलाउ कर देना है और अलाउ करने के बाद फिर से आपको इस पर क्लिक करेंगे तो जो भी अपकमिंग लाइव सेशन है आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। जैसे कि नेक्स्ट लाइव सेशन पंद्रह अप्रैल को देखने को मिल रहा है, सैटरडे यानी कि आज ही है। तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपको डिटेल दिखेगा। अभी यहाँ पे देखेंगे कि टोटल जो अपकमिंग है यहाँ पे टाइम, उस टाइम पे आप ओपन होगा। अभी क्लिक कर रहा हूँ तो नहीं ओपन हो रहा है क्योंकि जब यहाँ पे जैसे बारह बजे से है तो बारह पीएम में जब ओपन क्लिक करेंगे तो अपने आप लाइव सेशन स्टार्ट हो जाता है और आपको दिखने लगता है। इसमें आपको अभी कुछ शो प्रीवियस सेशन सब नहीं दिख रहा है। और चलिए बैक जाते हैं। यहाँ पे उसके बाद एनालिटिकल डैशबोर्ड है, इसे एनालिटिकल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपका कोर्स सेलेक्ट करना पड़ेगा और यहाँ पे आपको ये दिखेगा कि आप जो ये यूनिवर्सिटी आप यूज करते हैं या lms, तो आपका स्टेटस क्या है। आप जितना video टेक्स्ट या कुछ दिखेंगे तो आपको उतना ही स्टार मिलता है और यहाँ पे आपका एक पॉइंट मिलता है और वो दिखाएगा कि आ, कितना आ, किस सेशन में कितना आप पढ़े हैं। देख सकते हैं कि यहाँ पे आ, मार्केटिंग मैनेजमेंट में अभी तक मैंने सबसे ज़्यादा पढ़ा हूँ। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करने पे बिजनेस सोसाइटी एंड लॉ यहाँ पे दिखता भी है कलर वाइज। जैसे कि टोटल फाइव परसेंट कंप्लीशन प्रोग्रेस अभी जा रहा है और सिक्स स्टार है। अब ये सिक्स स्टार कैसे बनता है, तो ये जो आइकन है यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो आइकन है इस आइकन पे क्लिक करना है। इस आइकन पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि किस तरह से स्टार बनते हैं, आप कितना पॉइंट क्रिएट करते हैं तो कितने नंबर पे। जैसे मैं अभी सिक्स नंबर पे हूँ, यानी कि दस हज़ार एक हज़ार छियासी से ऊपर है तो मेरा वो दिख रहा है। और टोटल टेन स्टार मिलने के लिए आपको अड़तीस सौ छियालीस चाहिए या उससे ज़्यादा।
आप देखते हैं कि इसका मीनिंग क्या है। तो यहाँ पे जब लीडर बोर्ड पे क्लिक करेंगे तो लीडर बोर्ड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका जो स्थान है वो क्या है वो दिखाता है। और अभी तक जितने भी स्टूडेंट हैं वो टॉप टेन में यहाँ पे दिखाता है और जितने भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं सबको दिखेगा ये टॉप टेन। इसका मीनिंग ये है कि ये दस लोग ऐसे हैं जो ज़्यादा यूनिवर्सिटी के ऐप यूज करते हैं या lms पे पढ़ते हैं, video सब देखते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं फर्स्ट नंबर में आनंद कुमार है और मेरा नवीन सिंह यहाँ पे देख सकते हैं कि चौदह सौ उनासी अभी है। तो ये यहाँ पे सबसे ज़्यादा है, तो हो सकता है कि वो लास्ट सेमेस्टर में होंगे या फिर ज़्यादा ही lms देख रहे हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कोर्स कंप्लीशन प्रोग्रेस पे जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे शो करेगा, अभी नहीं शो कर रहा है, चलिए बैक जाते हैं। उसके बाद कोर्स वाइज लर्निंग पे देखने के लिए इस नीचे पे इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे जैसे कि मैंने अभी जस्ट दिखाया था इस तरह से आपको देखने को मिलता है। तो आपने यहाँ पे एनालिटिकल डैशबोर्ड समझ गए। अब है मैसेज, यूनिवर्सिटी के तरफ से अलग-अलग मैसेजेस आते रहते हैं, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं। इस पे जब क्लिक करेंगे तो आपको Chandigarh University से जो मैसेज आते हैं ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आपको लेट डेली बेसिस पे जो यूनिवर्सिटी के तरफ से सेशन अरेंज होता है या अलग-अलग मैसेज डालते हैं वो सभी दिखता है। यहाँ पे अनाउंसमेंट सेक्शन है, यहाँ पे सभी दिखेगा। जैसे कि लेटेस्ट है मीट योर प्रोग्राम, इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कब कब सेशन है वो यहाँ पे एक्सेल सीट है, इसको डाउनलोड करके आप देख सकते हैं। उसी तरह से आपका एग्जाम या असाइनमेंट है या कुछ भी चीज़ यहाँ पे नोटिफिकेशन आता रहता है, जो कि ये सेक्शन बहुत ही इम्पोर्टेंट है और इसे आपको देखते रहना चाहिए बराबर। उसके बाद आपको किसी तरह की कोई दिक्कत है तो आपको बता दें कि यहाँ पे हेल्प का भी सेक्शन है। इस हेल्प पे क्लिक करके जैसे कि आप कॉल के लिए भी कर सकते हो, अगर आपको सपोर्ट टिकट जनरेट करना है तो रेज टिकट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप टाइटल लिखेंगे और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन आपका जो इशू है लिख के यहाँ से सबमिट कर देना है। जैसे ही सबमिट करेंगे तो वो चंडीगढ़ को चला जाता है और आपको रिप्लाई आ जाता है। उसके बाद यहाँ पे टिकट हिस्ट्री पे क्लिक करेंगे तो टिकट हिस्ट्री दिखेगा। यहाँ पे कोई भी टिकट नहीं मैंने अभी तक जनरेट किया, इसलिए यहाँ पे नोट रिकॉर्ड फॉर्म दिखता है। और उसके बाद आप नीचे देखेंगे कि यहाँ पे वैसे चीज़ दिखने लगा है जो अभी जस्ट मैंने ओपन किया है, जैसे फीडबैक, बिजनेस इन्वायरमेंट, ये चीज़ आपको रिसेंट में दिखता रहता है। उसके बाद यहाँ पे सर्टिफिकेट ये सब दिखता है। इतना चीज़ें हैं इस यूनिवर्सिटी ऐप के अंदर। आप इसको उपयोग करके आप लर्निंग कर सकते हैं, इसके बारे में जान सकते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट है कि अधिकतर लर्नर्स के पास मोबाइल रहता है और मोबाइल के माध्यम से आप देखते हैं तो यहाँ पे ये फास्ट भी ज़्यादा काम करते हैं, तो असाइनमेंट भी आप यहीं से बना सकते हैं।
तो आपने जान लिए हैं कि असाइनमेंट mobile aap क्या है। अगर आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। और सबसे इम्पोर्टेंट आपको बता दें कि हमारे यूट्यूब चैनल है उसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए, वहाँ पे भी video डालते रहते हैं। साथ ही साथ हमारे Telegram channel है और व्हाट्सअप ग्रुप है, उसको भी ज्वाइन कर लीजिए, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।